नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पे। और चैनल पे नए हैं तो वीडियो को एक बार शुरू से अंत तक देखिए और वीडियो अच्छा लगता है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों पर शेयर करें। और अगर आप इसका पीडीएफ चाहते हैं तो टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन हो जाइएगा, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप वहाँ बिल्कुल आराम से इसको उतार सकते हैं। यहाँ जो भी आपको यहाँ पढ़ाया जाता है उसका सारा पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पे दे दिया जाएगा, जिसका लिंक आपको कहाँ मिलेगा, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। तब वहाँ से ज्वाइन हो जाइएगा। आइए हम लोग सीधा वीडियो को शुरू करते हैं। तो आज का जो पहला प्रश्न है, विविध विषयों पर वैज्ञानिक जानकारी के संग्रह बृहत संहिता को किसके द्वारा लिखा गया? आपसे सिंपल प्रश्न ये पूछ रहा कि बृहत संहिता किसके द्वारा लिखा गया? ऑप्शन ए है कल्हण, वराहमिहिर, नागार्जुन, चरक। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी, किसके द्वारा लिखा गया? वराहमिहिर। तो ये जो कुछ इंपॉर्टेंट किताब है उसको हम लोग देख लेते हैं जो पूछा जा सकता है एग्जाम में। क्या क्या पूछा जा सकता है? जैसे मैं आपसे पूछ लेगा, मिताक्षरा किसके द्वारा लिखा गया? विज्ञानेश्वर। मुद्रा रक्षा किसके द्वारा लिखा गया? विशाखदत्त। जैसे हम पूछा कामसूत्र किसके द्वारा लिखा गया? वात्स्यायन। यही हम लोग यहाँ इसको नोट कर दिए, देखिए यही जो है यहाँ नोट है। मिताक्षरा किसके द्वारा लिखा गया था? विज्ञानेश्वर। अभिज्ञान शकुंतलम, यहाँ पे ला होगा, यहाँ पे ला छूट गया। अभिज्ञान शकुंतलम किसके द्वारा लिखा गया? कालिदास। मल्लिका अग्निमित्रम किसके द्वारा लिखा गया? कालिदास। तो ये दोनों बुक जो है इंपॉर्टेंट है, अति महत्वपूर्ण है, इसको आप नोट कर लीजिए। जो भी आपको दिया जा रहा है उसको आप नोट कर लीजिएगा, नोटबुक में इसको शामिल कर लीजिएगा। कोई भी एक आपसे पूछ लेगा मुद्रा राक्षस किसके द्वारा लिखा गया? तो विशाखदत्त। मृच्छकटिकम किसके द्वारा लिखा गया? शूद्रक। कामसूत्र वात्सायन। काव्य मीमांसा और कपूर मंजरी, ये काव्य मीमांसा और कपूर मंजरी किसके द्वारा लिखा गया? राजशेखर। हर्षचरित बाणभट्ट के द्वारा लिखा गया था। हर्षचरित किसके द्वारा लिखा गया था? बाणभट्ट। अमरकोश अमरसिंह के द्वारा लिखा गया। मिलिंद पान्हो ये नागसेन के द्वारा लिखा गया बुक है। और बृहत संहिता ये किसके द्वारा लिखा गया? तो वराहमिहिर। आपसे यही प्रश्न में पूछा गया था, बृहत संहिता किसके द्वारा लिखा गया? तो वराहमिहिर के द्वारा लिखा गया था। उत्तर रामचरित्र ये किसके द्वारा लिखा गया? भवभूति के द्वारा लिखा गया। तो आप इसको नोट कर लीजिएगा, हम इसका पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पे दे देंगे, आप वहां से बिल्कुल आराम से उतार लीजिएगा। आपको ज्वाइन हो जाना है, इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। राजतरंगिणी, और राजतरंगिणी में किसका वर्णन है? तो जम्मू कश्मीर का इतिहास। यानी अगर आपको जम्मू कश्मीर का इतिहास पढ़ना है तो आप राजतरंगिणी बुक ले सकते हैं, जो किसके द्वारा लिखा गया? कल्हण के द्वारा लिखा गया। सिद्धांत शिरोमणि यह किसके द्वारा लिखा गया? भास्कराचार्य के द्वारा लिखा गया। काव्य दर्शन इंपॉर्टेंट है, ये किसके द्वारा लिखा गया? दंडी के द्वारा लिखा गया, नामे है दंडी। गीत गोविंद ये आपको मालूम है जयदेव के द्वारा लिखा गया था। स्वप्न वासवदत्ता ये किसके द्वारा लिखा गया? भास। पंचतंत्र ये विष्णु, ये आपको मालूम होगा पहले से ही।
बुद्ध चरित्र अश्वघोष के द्वारा लिखा गया। भगवत गीता और महाभारत ये किसके द्वारा लिखा गया? वेद व्यास के द्वारा, भगवत गीता और महाभारत। अगला नाट्यशास्त्र ये भरत मुनि के द्वारा लिखा गया। रामायण वाल्मीकि के द्वारा लिखा गया। रामचरितमानस, रामचरित मानस गोस्वामी तुलसीदास के द्वारा लिखा गया। रामचरितमानस पूछेगा तो किसके द्वारा लिखा गया? तो गोस्वामी तुलसीदास के द्वारा। हितो उपदेश ये नारायण भट्ट के द्वारा लिखा गया। हितो उपदेश या हितो उपदेश लिखा गया। गार्गी संहिता, इसको हम ज्योतिष ग्रंथ भी कहते हैं, तो आपसे सीधा प्रश्न पूछेगा कि ज्योतिष ग्रंथ किसको कहते हैं? तो गार्गी संहिता, और ये किसके द्वारा लिखा गया? कात्यायन के द्वारा लिखा गया था। कृति कौमुदी, कृति कौमुदी ये किसके द्वारा लिखा गया? सोमेश्वर के द्वारा लिखा गया। तो ये कुछ महत्वपूर्ण किताब है जो आपको याद रहना चाहिए, इसी से पूछेगा और इससे बाहर नहीं जाएगा। तो इसको आप नोट कर लीजिएगा, इसका हम पीडीएफ दे देंगे टेलीग्राम चैनल पर, आप वहां से नोट कर लीजिएगा। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी। आपसे पूछा बृहत संहिता किसके द्वारा लिखा गया? तो ब्राह्मण के द्वारा लिखा गया। और कल्हण के द्वारा क्या लिखा गया था? राजतरंगिणी, जिसमें क्या बताया गया? यानी जम्मू कश्मीर का इतिहास बताया गया। नागा अर्जुन और चरक, चरक सबसे सीधा प्रश्न पूछा गया किससे मतलब संबंधित है? चिकित्सा। चरक से आपसे प्रश्न पूछेगा कि किससे संबंधित है? चिकित्सा, यानी चिकित्सक से संबंधित है, चिकित्सा से सीधा प्रश्न पूछ लेगा। नागा अर्जुन, इसको हम लोग किस नाम से जानते हैं आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। और भारत का नेपोलियन किससे कहा जाता है ये भी आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। तो अगला प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न है महाराष्ट्र के पारंपरिक लोक संग लोक रंगमंच का नाम बताइए। आपको इसमें से बताना है कि जो महाराष्ट्र का लोक रंगमंच का नाम बताइए, इसमें से कौन सा? नौटंकी ये कहाँ होता है? तो ये उत्तर प्रदेश में होता है। स्वांग ये कुछ भी नहीं है, तो नौटंकी नोट कर लीजिए। सीधा प्रश्न पूछा नौटंकी कहाँ का है? तो उत्तर प्रदेश। तमाशा महाराष्ट्र का। रासलीला ये आपका हो जाएगा उत्तर प्रदेश। रासलीला उत्तर प्रदेश, कहीं गुजरात भी देता है, तो आप इसको मेन रूप से ये कहाँ का है? उत्तर प्रदेश का। तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, तमाशा। आपसे पूछा महाराष्ट्र, तो महाराष्ट्र का कौन सा हो जाएगा? तमाशा। और एक है लावनी, लावनी लिखता है, लावनी ये भी कहाँ से संबंधित है? तो महाराष्ट्र से संबंधित है, इसको नोट कर लीजिए। और नौटंकी पूछेगा तो उत्तर प्रदेश। तो कुछ इंपॉर्टेंट है, इसको देख लीजिए। और टोटल कितने क्लासिकल डांस है ये आपसे पूछ लेगा प्रश्न में कि निम्नलिखित में से कौन सा क्लासिकल डांस नहीं है, यानी शास्त्रीय नृत्य नहीं है। तो टोटल भारत में कितने हैं? आठ। आठ में कौन कौन है उसको देख लीजिए। भरतनाट्यम ये कहाँ से संबंधित है? तमिलनाडु। तो सीधा प्रश्न पूछेगा भरतनाट्यम किस राज्य से संबंधित है? तमिलनाडु। कथक उत्तर भारत, कथकली केरल हो जाएगा, कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश, मणिपुरी तो नाम से ही लग रहा है मणिपुर, मोहिनीअट्टम ये कहाँ का? तो ये भी केरल का है। केरल का कितने क्लासिकल डांस है? दो, एक कथकली और एक मोहिनीअट्टम। उड़ीसी ये कहाँ का नृत्य है? यानी कथकली नृत्य है, सॉरी कथकली करें शास्त्रीय नृत्य यानी क्लासिकल डांस, ये कहाँ का? उड़ीसी, नाम से ही पता चल रहा है यानी उड़ीसा। और सतरिया इंपॉर्टेंट है, ये असम का क्लासिकल डांस है। और असम का एक और नृत्य है जो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है वो है बिहू, तो उसको भी नोट कर लीजिए। लेकिन ये जो आर्ट है क्या है? क्लासिकल डांस, जिसको हम बोलते हैं शास्त्रीय नृत्य। तो इसमें से पूछ लेगा निम्नलिखित में से कौन सा क्लासिकल डांस है या नहीं है, तो कोई भी आठ ऑप्शन में से कोई एक रहेगा। तो इसको नोट कर लीजिए कहाँ से और किससे संबंधित है। इनसे संबंधित कुछ कलाकार है, जब पूछ लेता क्या क्या पूछेगा कलाकार में पूछेगा, जैसे शास्त्रीय नृत्य एवं उसके कलाकार, तो कलाकार संबंधित जो इंपॉर्टेंट है, जैसे मैं पूछ लेगा यामिनी कृष्णमूर्ति किस क्लासिकल डांस से संबंधित है, तो यामिनी जो कृष्णमूर्ति है किससे संबंधित है? तो भरतनाट्यम। और ये भरतनाट्यम है जो कहाँ का? तो तमिलनाडु का। ये नृत्य कहाँ का? तमिलनाडु का। तो दोनों प्रश्न पूछा जाएगा कि भरतनाट्यम, सीधा प्रश्न पूछेगा कि भरतनाट्यम कहाँ का क्लासिकल डांस है, तो तमिलनाडु, या नृत्य कहाँ का? तो तमिलनाडु। और ये इनसे संबंधित कलाकार हैं कौन कौन? तो यामिनी कृष्णमूर्ति, सोनल मानसी, टी बाले सरस्वती, पद्मा सुब्रमण्यम। तो चारों इंपॉर्टेंट है, इसको नोट कर लीजिएगा। कुचिपुड़ी तभी बताइए कहाँ से संबंधित है? आंध्र प्रदेश का क्लासिकल डांस है। यामिनी कृष्णमूर्ति कुचिपुड़ी से भी संबंधित है। लक्ष्मी नारायण शास्त्री, स्वप्न सुंदरी। उड़ीसी, तो उड़ीसी नाम से ही पता चल रहा है उड़ीसा का एक क्लासिकल डांस है। संयुक्त पानीग्रही, इनका नाम क्या? संयुक्त पानीग्रही, ये उड़ीसी क्लासिकल डांस से संबंधित है। सोनल मानसी, इंद्रानी रहमान, तो तीन जो इंपॉर्टेंट है। देखिए बहुत ज़्यादा आपको ये सारा याद नहीं करना, जो इंपॉर्टेंट हो उसी को आपको याद करना है। कथकली तो ये कहाँ का क्लासिकल डांस है? केरल। और एक और केरल का क्लासिकल डांस है जिसका नाम क्या है? मोहिनी अट्टम। और एक और नृत्य इंपॉर्टेंट है जो ओनम है, लेकिन ओनम है जो क्या क्लासिकल डांस नहीं है। नारायण मेनन ये किससे संबंधित है? किस क्लासिकल डांस से संबंधित है? और हिंदी में लिखा है शास्त्रीय नृत्य यानी कथकली, जो कहाँ का शास्त्रीय नृत्य है? केरल का। कृष्ण, यहाँ लिखा कृष्ण निथर, या शायद नाथर यहाँ पे क्लियर दिखाई नहीं दे रहा। और शांताराम, शांताराम किससे संबंधित है? कथकली। और ये कहाँ का क्लासिकल डांस है? तो केरल। तो आपसे सीधा प्रश्न ने पूछा शांताराम का संबंध किस शास्त्रीय नृत्य से है, और ऑप्शन में चार ऑप्शन आपको दे दिया जाएगा। कृष्ण कुट्टी, तो ये किससे संबंधित है? कथकली से। तो ये कुछ महत्वपूर्ण है जो आपको याद रखना चाहिए। मोहिनीअट्टम ये भी कहाँ का? तो केरल का क्लासिकल डांस है। केरल में टोटल कितने? दो क्लासिकल डांस है, एक मोहिनीअट्टम और एक क्या? कथकली। देखिए कथकली अलग है और कथक अलग है। कथकली पूछेगा तो केरल हो जाएगा और कथक पूछेगा तो उत्तर भारत। तो हेमा मालिनी ये बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। हेमा मालिनी सीधा प्रश्न पूछता है कि हेमा मालिनी का संबंध किस शास्त्रीय नृत्य से है, तो किससे संबंधित है? मोहिनीअट्टम, जो कहाँ का शास्त्रीय नृत्य है? केरल। श्रीदेवी मोहिनीअट्टम से, शांताराम ये भी मोहिनीअट्टम से संबंधित है, और गीता नायक। तो ये आपको दो याद रखना चाहिए, इसमें तीन, एक हेमा मालिनी, श्रीदेवी और एक शांताराम। अगला है कथक। तो कथक का उत्तर भारत, उत्तर भारत कभी कभी उत्तर प्रदेश भी देता है, यानी मेन रूप से उत्तर भारत। कथक कहाँ का क्लासिकल डांस है? उत्तर भारत। और जितना भी महाराज आएगा, जिसमें बिरजू महाराज पूछेगा, लच्छू महाराज पूछेगा या बिंदादीन महाराज पूछेगा, जितना भी महाराज लगा रहेगा समझ लीजिए किससे संबंधित रहेंगे? कथक से। यानी सीधा प्रश्न पूछेगा बिरजू महाराज का संबंध किस शास्त्रीय नृत्य से है, तो किससे संबंधित है? कथक। यानी जितना भी महाराज करके आएगा सभी किससे संबंधित रहेंगे? कथक से। यानी शास्त्रीय नृत्य किससे संबंधित है? कथक शास्त्रीय नृत्य से संबंधित रहेंगे। और एक कहाँ का? उत्तर भारत। जैसे मैं पूछेगा मणिपुरी, तो नाम से पता चल रहा है कि मनु मणिपुर का हुआ क्या? क्लासिकल डांस यानी शास्त्रीय नृत्य। जैसे मैं अमलीसी, ये किस शास्त्रीय नृत्य से संबंधित है? मणिपुर। यानी मणिपुरी, मणिपुर एक राज्य है और मणिपुर ये क्या नृत्य है, और कैसा नृत्य है? तो एक क्लासिकल डांस है। भारत में टोटल आठ क्लासिकल डांस है, जिसमें एक मणिपुरी भी शामिल है। आतमसी ये किससे संबंधित है? तो मणिपुरी। एक सतरिया, देखिए सतरिया इस तरह से भी लिखा जाता है और इस तरह से भी लिख सकता है। और इनसे संबंधित कौन है? तो श्री मंता शंकरदेव। और एक क्या है? तो संस्थापक है इसके, यानी सतरिया जो नृत्य है इसके संस्थापक कौन है? तो शंकरदेव। यानी आपसे सीधा प्रश्न पूछेगा, ये नहीं पूछेगा कि शंकरदेव का संबंध किस शास्त्रीय नृत्य से है, तो सतरिया। और ये कहाँ का? असम का ये शास्त्रीय नृत्य है। तो भारत में टोटल कितना, सीधा प्रश्न भी पूछ लेता है कि भारत में टोटल कितने शास्त्रीय नृत्य है या क्लासिकल डांस है, तो आठ। आठ में कौन कौन शामिल है? दो केरल हो जाएगा। केरल में दो कौन कौन सा है? मोहिनीअट्टम और कथकली। और कथक पूछेगा तो उत्तर भारत। तो इसको नोट कर लीजिएगा। और जो इम्पोर्टेंट नृत्य है या जो भी त्यौहार हो गया कौन सा राज्य से संबंधित, तो उसको नोट करिए। जैसे मैं पूछा नौटंकी या रासलीला, ये कहाँ का हो जाएगा? उत्तर भारत, उत्तर प्रदेश। ये कहाँ का होगा? उत्तर प्रदेश। तो नौटंकी कहाँ से संबंधित है? उत्तर प्रदेश से। गरबा या डांडिया ये कहाँ से संबंधित है? गुजरात। गरबा या डांडिया पूछेगा तो गुजरात से। छौ कर्मा एक झूमर, एक झूमर है एक घूमर, थोड़ा सा का इसमें डिफरेंट है, एक घूमर है एक क्या है? झूमर। अगर घूमर पूछेगा तो राजस्थान और झूमर पूछेगा तो झारखंड। तो ये कहाँ से संबंधित है? झारखंड से संबंधित है। ये जो संबंधित है झारखंड से संबंधित है। देखिए ये हो गया गिद्दड़ या घूमर, झूमर पूछेगा तो झारखंड और घूमर पूछेगा तो राजस्थान। इस पे खासा आपको ध्यान देना होगा कि झूमर पूछ रहा है या घूमर। अब प्रश्नों को ध्यान से पढ़िएगा तो गिद्दड़ और घूमर ये कहाँ का हो जाएगा? राजस्थान। जैसे मैं अम्बुबाची मेला और बिहू, अम्बुबाची मेला ये कहाँ लगता है? तो असम में। और माँ कामाख्या देवी का इसमें क्या होता है? पूजा होता है। और ये बिहू कहाँ का नृत्य है? तो ये भी असम है। यानी ये सब दोनों जो है असम से संबंधित है। अगला है कीर्तन। तो कीर्तन कहाँ होता है? पश्चिम बंगाल में।
एक ही आपको जो ध्यान देना है, यानी वेस्ट बंगाल यानी पश्चिम बंगाल। मुखौटा तो ये कहाँ से संबंधित है? अरुणाचल प्रदेश, यानी एपी हम लिख देंगे तो इसमें आप समझिए अरुणाचल प्रदेश, इसको कर लीजिएगा, यहाँ पे लिख लीजिएगा अरुणाचल प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश इसको कर लीजिएगा। भांगड़ा या गिद्दा ये कहाँ से संबंधित है? पंजाब। रौफ जम्मू कश्मीर, अति महत्वपूर्ण है। रौफ कहाँ से संबंधित है? जम्मू कश्मीर से। पांडवानी, अगर पूछेगा पांडवानी तो पांडवानी कहाँ का नृत्य है? तो छत्तीसगढ़, यानी सी डबल एच लिख दे रहे इसमें छत्तीसगढ़ लिख लीजिएगा, पांडवानी छत्तीसगढ़। और एक प्रसिद्ध कलाकार हैं जिनका नाम क्या है? तीजन बाई, इसको नोट करिएगा, तीजन बाई इससे संबंधित है। तो तीजन बाई का संबंध किससे है? तो पांडवानी नृत्य से। और ये कहाँ का नृत्य है? छत्तीसगढ़। तीजन बाई किससे संबंधित है? तीजन बाई से। तीजन बाई किससे संबंधित? तो पंडवानी। और पंडवानी का क्या है? तो प्रसिद्ध कलाकार। सरहुल ये भी कहाँ का? छत्तीसगढ़। थाली मोस्ट इंपॉर्टेंट है, हिमाचल प्रदेश। थाली कहाँ से संबंधित है? हिमाचल प्रदेश। अगला है यक्षगान कर्नाटक, कर्नाटक, यक्षगान कर्नाटक। कमला दौड़, कमला दौड़ कहाँ होता है? तो कर्नाटक में होता है। एक इसमें क्या होता है? तो भैंसा दौड़ होता है, यानी भैंसों का दौड़ होता है, यानी कमला दौड़, कमला नहीं कम्बाला दौड़ होता है क्या? कम्बाला दौड़, यहाँ पे कम्बाला दौड़ होगा। और इसमें क्या संबंधित है? भैंसों की दौड़ से संबंधित है, यानी कम्बाला दौड़। और ये कहाँ होता है? तो ये भी कर्नाटक में होता है। ओनम एक केरल का नृत्य है, ये कहाँ का नृत्य है? केरल। देखिए एक है मकर बिलक्कू, एक क्या है मकर बिलक्कू जो सबरीमाला में लगता है, ये भी कहाँ से संबंधित है? केरल। मकर विलक्कू त्यौहार ये कहाँ से संबंधित है? केरल से। मकर विलक्कू त्यौहार ये कहाँ से संबंधित है? केरल और सबरीमाला मंदिर में लगता है। अटुकल पोंगल, एक सिर्फ पोंगल है जो पोंगल कहाँ लगता है? तमिलनाडु। और एक है अटुकल पोंगल, तो अटुकल पोंगल पूछेगा तो केरल, अटुकल पोंगल पूछेगा तो केरल, और सिर्फ पोंगल पूछेगा तो तमिलनाडु। लवनी और तमाशा ये महाराष्ट्र से संबंधित है। लवनी और तमाशा कहाँ से संबंधित है? महाराष्ट्र से। इतना जो इम्पोर्टेंट है इसको नोट कर लीजिएगा। देखिए हम एक बार और रिपीट कर रहे हैं, जो क्लासिकल डांस उसको हम रिपीट कर रहे हैं, उसको एक बार ध्यान से सुनिएगा। भरतनाट्यम तमिलनाडु का क्लासिकल डांस है। कथक उत्तर भारत, कथकली केरल, कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश, मणिपुरी मणिपुर, मोहिनीअट्टम, तो ये मोहिनीअट्टम कहाँ का हो जाएगा? केरल हो जाएगा। उड़ीसी उड़ीसा, सतरिया ये कहाँ का हो जाएगा? असम। और कुचिपुड़ी तो ये कहाँ का होगा? आंध्र प्रदेश। तो एक आठ क्लासिकल डांस जो आपको याद रहना चाहिए। तो यहाँ प्रश्न पूछा कि तमाशा कहाँ से संबंधित, तो महाराष्ट्र, यानी ये उल्टा प्रश्न पूछा कि महाराष्ट्र के पारंपरिक लोक रंगमंच का नाम बताइए, तो नाम क्या है? तमाशा। और नौटंकी उत्तर प्रदेश। तो अगला प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न, भारत में कौन सी नदी में रिवर डॉल्फिन पाई जाती है? तो घाघरा, जो कहाँ संबंधित है? ये उत्तर उत्तर प्रदेश से होते हुए बिहार में पटना के पास गंगा नदी से आकर मिल जाती है। इसका राइट आंसर क्या होगा? Option number D Godavari. Godavari को क्या कहा जाता है? एक है दक्षिण, एक प्रश्न पूछता है दक्षिण भारत की गंगा, और एक सिर्फ प्रश्न पूछेगा दक्षिण की गंगा, तो गोदावरी को हम क्या बोलते हैं? दक्षिण की गंगा। दक्षिण की गंगा अगर पूछेगा तो किसको बोलेंगे? गोदावरी को। लेकिन इसमें अगर भारत लगा देगा दक्षिण भारत की गंगा तो कावेरी इसका आंसर हो जाएगा। सिर्फ भारत लग जाएगा तो इसका आंसर चेंज हो जाएगा। तो इसको ध्यान दे दीजिएगा इस पे कि दक्षिण भारत पूछ रहा है या दक्षिण की गंगा पूछ रहा है। दक्षिण की गंगा गोदावरी, दक्षिण भारत की गंगा, दक्षिण भारत की गंगा तो क्या हो जाएगा? कावेरी। दक्षिण भारत की गंगा पूछेगा तो क्या होगा? कावेरी। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? Option number D. और लूनी ये कहाँ विलुप्त हो जाती है? कच्छ के रण में। और कच्छ के रण कहाँ पड़ता है? गुजरात में। कृष्णा ये कहाँ का नदी है? तो ये भी दक्षिण भारत की नदी है। देखिए हम आपको दिखा रहे हैं जो मैप में आप अगर देखिए, आपको अगर यहाँ ध्यान से देख रहे होंगे तो ये दिखा, ये क्या लिखा गया? घाघरा लिखा गया। और ये कहाँ आकर मिलती है? पटना में गंगा नदी से आकर मिल जाती है। अगला प्रश्न पे चलते हैं। भारत में जोन बील मेला एक ऐसा मेला जहां वस्तु विनिमय प्रणाली का उपयोग अभी तक किया जाता है। विनिमय करने का मतलब होता है लेन देन. विनिमय कहने का मतलब क्या होता है? लेन देन, खरीद बिक्री जिसको हम बोलते हैं। प्रणाली का उपयोग अभी तक किया जाता है। यह मेला भारत के कौन से राज्य में होता है? इसका राइट के आंसर क्या होता है? ऑप्शन नंबर डी। इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी असम। और असम से कौन सा संबंधित है? अम्बुवाची मेला। और बिहू कहाँ का नृत्य है? असम का नृत्य है। सतरिया कहाँ का क्लासिकल डांस है? असम का। और मणिपुर का क्या था? मणिपुरी।
अगला प्रश्न, उस मिशन का नाम बताइए जिसमें इसरो ने सूर्य का अध्ययन करने का विचार किया। तो ये प्रश्न और भी एक बार आया था जिसका नाम क्या है? आदित्य एल वन। ये किससे संबंधित है? सूर्य का अध्ययन करेगा। तो सीधा प्रश्न पूछेगा, पूछा था, उसमें प्रश्न उल्टा पूछा था, आदित्य एल वन किसका अध्ययन करेगा? तो सूर्य का। और यहाँ प्रश्न पूछा सूर्य का अध्ययन करेगा ये कौन सा है? तो आदित्य एल वन। इसका राइट आंसर का ऑप्शन नंबर डी। इसरो का स्थापना कब हुआ था? इसरो का स्थापना पंद्रह अगस्त पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को हुआ था इसरो का स्थापना। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? यानी मुख्यालय बंगलुरु कर्नाटक में स्थित है। और वर्तमान में कौन है? तो के सिवान इसके अध्यक्ष है। और के सिवान को हम लोग किस नाम से जानते हैं? Rocket man of India. सीधा प्रश्न पूछा रॉकेट मैन ऑफ इंडिया के नाम से कौन जाने जाते हैं? के सिवान। अगर यही प्रश्न उल्टा कर देगा कि मिसाइल मैन ऑफ इंडिया अलग है और रॉकेट मैन ऑफ इंडिया अलग है। रॉकेट मैन ऑफ इंडिया पूछेगा तो के सिवान और मिसाइल मैन ऑफ इंडिया पूछेगा तो एपीजे अब्दुल कलाम। लेकिन यही प्रश्न क्या है missile women of India Tessy Thomas. तो ये दोनों तीनों प्रश्नों को याद रखिएगा। और उन्नीस सौ उनहत्तर में चौदह बैंकों का राष्ट्रीयकरण होता है। बीस जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर को, यानी उन्नीस सौ उनहत्तर में ही पहली बार मानव कहाँ जाता? चंद्रमा पे। और कौन? तो नील चांद, नील आर्मस्ट्रांग, नील आर्मस्ट्रांग, इसको भी नोट कर लीजिएगा। अगला प्रश्न है, किस बॉलीवुड हस्ती ने नेटफ्लिक्स, यहाँ लिखा है नेटफ्लिक्स के लिए अमेरिकन टॉक शो के प्रसिद्ध होस्ट डेविड लेटरमैन के साथ मिलकर काम किया, जिनका नाम क्या है? Shahrukh Khan. Option number C. तो ये करेंट का प्रश्न है। अगला प्रश्न है, विदेशी धरती पर फहराया जाने वाला प्रथम भारतीय ध्वज भिकाजी कामा द्वारा उन्नीस सौ सात में कहाँ फहराया गया था? तो ये कहाँ फहराया गया था? जर्मनी में। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट हो जाएगा। तो सीधा प्रश्न पूछे कब फहराया गया? उन्नीस सौ सात में। कहाँ फहराया गया? जर्मनी में। किसके द्वारा फहराया गया? तो भिकाजी कामा के द्वारा फहराया गया था। यानी विदेशी धरती पर फहराया जाने वाला प्रथम भारतीय ध्वज वाहक कौन थे? यानी प्रथम भारतीय ध्वज भिकाजी कामा द्वारा फहराया गया था। तो किसके द्वारा फहराया गया ये भी प्रश्न पूछता है, कब फहराया गया ये भी प्रश्न पूछेगा, और कहाँ फहराया गया? तो जर्मनी में। Option number D. कंप्यूटर क्षेत्र में फॉरटेन किसके लिए प्रयुक्त किया जाता है? तो ये किसके लिए प्रयोग किया जाता है? Formula translation, option number C. तो ये राइट आंसर इसका क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी। ये फैक्ट प्रश्न है, ये सब फैक्ट प्रश्न है जो आपको याद रखना पड़ेगा। उन्नीस सौ सात में कांग्रेस के नेतृत्व में कौन से सत्र में चरमपंथियों और नरमपंथियों का विभाजन किया गया था? यानी एक होता गरम दल और एक होता नरम दल। तो कब विभाजित किया गया था? सूरत अधिवेशन उन्नीस सौ सात में विभाजित किया गया था। कांग्रेस के दो, यानी कांग्रेस दो दलों में विभाजित हो गया, एक नरम दल और एक गरम दल। कब हुआ था? सूरत अधिवेशन उन्नीस सौ सात में। ऑप्शन नंबर सी। और आपको आंसर बताना है कमेंट में कि इसका अध्यक्षता किसने किए थे, यानी इसका अध्यक्षता कौन किए थे। तो इसका राइट आंसर क्या ऑप्शन नंबर सी। अगला, ग्लूकोज के डॉट अणु टूटते, यानी आपसे प्रश्न पूछ रहा है जो ग्लूकोज के अणु होते हैं वह किसमें टूटते हैं, तो पायरुविक एसिड, पायरुविक एसिड ये किसमें टूटते हैं, पायरुविक एसिड में। अगला प्रश्न पे चलते हैं, भारत में राष्ट्रीय विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है, तो ये महत्वपूर्ण है, 28 फरवरी, ऑप्शन नंबर 4। कब मनाया जाता है, 28 फरवरी को। और हम आपको बताए थे 22 का आंकड़ा, तो 22 का आंकड़ा में क्या था, पहले आता है मार्च, यानी 22 मार्च, तो 22 मार्च सबसे पहले आता, तो क्या आएगा, पहले आएगा जल, यानी विश्व जल दिवस कब मनाया जाता है, 22 मार्च। अगर पूछेगा 22 अप्रैल तो क्या हो जाएगा, पृथ्वी दिवस, पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है, 22 अप्रैल। अगर यही प्रश्न पूछेगा 22 मई, तो 22 मई को क्या मनाया जाता है, जैव विविधता दिवस, विविधता दिवस, जैव विविधता दिवस मनाया जाता है। कब मनाया जाता है, 22 मई को। तो आपको याद रखना, सबसे पहले क्या आएगा, जल, यानी 22 मार्च को विश्व जल दिवस, 22 अप्रैल विश्व पृथ्वी दिवस, और 22 मई क्या होगा, विविधता दिवस, यानी जैव विविधता दिवस। और राष्ट्रीय विज्ञान दिवस 28 फरवरी। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। और 14 सितंबर को क्या माना जाता है, राष्ट्रीय हिंदी दिवस। अगर यही पूछेगा विश्व हिंदी दिवस 10 जनवरी। अगर पूछे इंजीनियर्स डे यानी इंजीनियर, इंजीनियर दिवस कब मनाया जाता है, 15 सितंबर। और ओजोन संरक्षण दिवस 16 सितंबर को मनाया जाता है। क्यों मनाया जाता है, क्योंकि 16 सितंबर उन्नीस सौ सतासी को मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल होता है कनाडा में। अब सीधा प्रश्न पूछा मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल किससे संबंधित है, ओजोन संरक्षण संबंधित है। क्योटो प्रोटोकॉल किससे संबंधित है, यानी जलवायु परिवर्तन से संबंधित है क्योटो प्रोटोकॉल। तो ये सब सारा प्रश्न पूछा जाता है। अगला प्रश्न है, सुरक्षित ई भुगतान के विकल्प के लिए आरबीआई ने किसकी शुरुआत की? तो आरबीआई का स्थापना कब होता है, एक्ट रहता है उन्नीस सौ चौंतीस का, एक्ट कब का रहता है उन्नीस सौ चौंतीस का। और इसका स्थापना कब होता है, एक अप्रैल, एक अप्रैल उन्नीस सौ पैंतीस। तो अगर पूछेगा एक्ट कब का था तो उन्नीस सौ चौंतीस का। आरबीआई एक्ट उन्नीस सौ चौंतीस के द्वारा एक अप्रैल उन्नीस सौ पैंतीस का अधि किसका स्थापना होता है, आरबीआई का। यानी जो एक्ट था, अधिनियम था उन्नीस सौ चौंतीस का था और स्थापना कब होता है एक अप्रैल उन्नीस सौ पैंतीस को। और राष्ट्रीयकरण कब होता है, एक जनवरी उन्नीस सौ उनचास को। एक जनवरी उन्नीस सौ उनचास को राष्ट्रीयकरण होता है। तो अगर प्रश्न पूछा आरबीआई का राष्ट्रीयकरण कब हुआ तो एक जनवरी उन्नीस सौ उनचास को।
तो यहाँ प्रश्न पूछा, सुरक्षित ई भुगतान के विकल्प के लिए आरबीआई द्वारा किसकी शुरुआत की गई थी? तो बी बीजन 2021। ये भी करंट प्रश्न है। भारत का दूसरा उच्च संवैधानिक पद कौन सा है? पहला कौन सा है? राष्ट्रपति। पहला पूछेगा राष्ट्रपति, दूसरा पूछेगा उपराष्ट्रपति। ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा। और प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। प्रथम उपराष्ट्रपति कौन थे? डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन, जिनका जन्म दिवस पे क्या मनाया जाता है? शिक्षक दिवस मनाया जाता है। शिक्षा दिवस अलग है और शिक्षक दिवस अलग है। अगर पूछेगा शिक्षक दिवस 5 सितंबर, और यही प्रश्न पूछेगा शिक्षा दिवस 11 नवंबर, तो दोनों याद रखिएगा। और ये भी प्रश्न पूछा गया एनटीपीसी में कि प्रथम राज्यसभा के उप प्रथम राज्यसभा के सभापति कौन थे? तो जो उपराष्ट्रपति होंगे प्रथम वही क्या होते हैं? सभापति रहेंगे। तो यानी डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन क्या थे? तो राज्यसभा के प्रथम सभापति। राज्यपाल, प्रधानमंत्री और राष्ट्रपति। तो प्रधानमंत्री कौन थे प्रथम, ये आपको बताना है। ये बहुत ही सिंपल प्रश्न है। अगला प्रश्न पे चलते हैं। एकला चलो रे, एकला चलो रे गीत किसने लिखा था? इसको आप सर्च भी कर सकते हैं, यूट्यूब पे आप सुन सकते हैं। एकला चलो रे गीत किसने लिखा? तो रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा लिखा गया था। ऑप्शन डी रविंद्रनाथ टैगोर। किनके द्वारा लिखा गया था? रविंद्रनाथ टैगोर। और ईश्वर चंद्र विद्यासागर अति महत्वपूर्ण है, किससे संबंधित है? 1856 में एक एक्ट आता है। कौन सा एक्ट रहता है? विधवा पुनर्विवाह। यानी विधवा पुनर्विवाह, इसका कहने का मतलब है जो भी विधवा है वो दोबारा यानी पुनर्विवाह करने का मतलब फिर से विवाह यानी कर सकते हैं। जो विधवा हो गई वह फिर से विवाह कर सकते हैं। ये जो एक्ट था 1856 का एक्ट था, और उस समय के गवर्नर जनरल कौन था? तो डलहौजी। और संबंधित कौन है? ईश्वरचंद्र विद्यासागर। विधवा पुनर्विवाह एक्ट कब आता है? 1856 में। तो अगला प्रश्न चलते हैं। इसरो के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? इसरो के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो डॉक्टर विक्रम साराभाई। और इनको फादर ऑफ स्पेस कहा जाता है। फादर ऑफ स्पेस किनको कहा जाता है? डॉक्टर विक्रम साराभाई को। अगर यही पूछेगा rocket man of India K Sivan, missile man of India APJ Abdul Kalam, missile women of India Tessy Thomas. तो इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी। इसरो के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर विक्रम साराभाई। अगला प्रश्न चलते हैं। अगला ऑप्टिकल डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क क्या है? जो ऑप्टिकल डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क है वो क्या है? तो ये एक प्रकार का फिजिकल फाइबर और ऑप्टिकल डिवाइस जिसके माध्यम से सिग्नल को दूरसंचार नेटवर्क में उपयोगकर्ताओं तक वितरित किया जाता है, यानी पहुंचाया जाता है। इसका राइट आंसर क्या होगा? Option number D.
नेक्स्ट है नेशनल इंस्टीट्यूशन रैंकिंग फ्रेमवर्क, यहाँ पे लिखा गया होगा फ्रेमवर्क के अनुसार इनमें से कौन सा विश्वविद्यालय या संस्थान भारत में समय श्रेणी में प्रथम स्थान पर है? यहाँ पे समग्र होना चाहिए, समग्र ही लिखा होगा कि विश्वविद्यालय या संस्थान भारत में समग्र श्रेणी में प्रथम स्थान पे है। तो कौन सा? मद्रास, जिसको हम क्या जानते हैं? IIT Madras, option number B. Tamil Nadu यानी चेन्नई बोलते हैं अब हम लोग मद्रास को। फल आम का वैज्ञानिक नाम क्या है? आम का वैज्ञानिक नाम क्या है? मैंगोफेरा इंडिका। मैंगोफेरा इंडिका क्या नाम है? तो आम का वैज्ञानिक नाम है। और जो यहाँ आप देख रहे हैं मूसा पैराडिस्कम लिखा गया, मूसा पैराडिस्कम, ये जो दे रहा है घरेलू मधुमक्खी का वैज्ञानिक नाम। घरेलू मधुमक्खी बोले नहीं, घरेलू मक्खी का वैज्ञानिक नाम है। अगला प्रश्न चलते हैं। Sultan Azlan Shah hockey tournament 2019 किस देश ने जीता? तो ये भी करेंट का प्रश्न है। तो ये सब करेंट का प्रश्न है तो ज़्यादा दिन का करेंट नहीं पूछेगा, एक से डेढ़ साल का करेंट पूछेगा। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी, दक्षिण कोरिया। तो Sultan Azlan Shah hockey tournament 2019 में किसने जीता? तो दक्षिण कोरिया। अल्टर, हॉटन और राइस, अल्टर, हॉटन और राइस को संयुक्त रूप से इनमें से किस खोज के लिए 2020 में फिजियोलॉजी या मेडिसिन के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? तो इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए। इसका राइट आंसर क्या होगा? Option number A, hepatitis C विषाणु की पहचान के लिए दिया गया था। और कितने व्यक्ति को दिए गए थे मेडिसिन में? तीन व्यक्ति। कौन कौन थे? अल्टर, हॉटन और राइस। तीनों का नाम आप याद रखिएगा। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा आंदोलन नील की बालात्मक कृषि से संबंधित है? निम्नलिखित में से कौन सा आंदोलन नील की, यहाँ सिंपल प्रश्न पूछ रहा है कि नील से संबंधित कौन सा आंदोलन है? तो ये कौन सा आंदोलन था? सत्याग्रह, ऑप्शन नंबर बी। और ये कब हुआ था? 1917 में हुआ था। और इसमें क्या था? इसमें जो था तीन बटा बीस, यानी तीन बटा बीस पे क्या करना था? नील के खेती। इसका कहने का मतलब है कि 20 कट्ठा में से 3 कट्ठा पे नील का खेती करना अनिवार्य रूप से था। यानी अगर आप 20 कट्ठा पर कर रहे हैं तो 3 कट्ठा पे आपको नील का खेती करना अनिवार्य था, यानी आपको करना ही है 3 कट्ठा पे। और ये आंदोलन कब हुआ था? 1917 में। चंपारण सत्याग्रह ये कहाँ से संबंधित है? बिहार से संबंधित है। दांडी यात्रा 12 मार्च 1930 को शुरू होता है और 6 अप्रैल 1930 तक चलता है, यानी 24 दिन तक यह चलता है दांडी मार्च। और इसमें क्या होता है? नमक कानून गांधी जी तोड़ते हैं।
असहयोग आंदोलन, असहयोग आंदोलन कब शुरू होता है? 1 अगस्त 1920 को। असहयोग आंदोलन कब शुरू होता है? 1 अगस्त 1920 को। ये प्रश्न नहीं पूछेगा, प्रश्न ये पूछता है कि असहयोग आंदोलन वापस क्यों ले लिया गया? तो ये क्यों ले लिया गया था? चौरी चौरा कांड हुआ था, इसके कारण से असहयोग आंदोलन को वापस ले लिया गया। और चौरी चौरा कांड कब हुआ था? 5 फरवरी 1922 को। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, चंपारण सत्याग्रह नील से संबंधित था, यानी नील के खेती से। बारडोली सत्याग्रह, बारदोली सत्याग्रह इससे कौन संबंधित है? सरदार वल्लभ भाई पटेल। और सरदार वल्लभ भाई पटेल को यानी सरदार की उपाधि किस आंदोलन में दिया, दिया गया था? तो बारदोली सत्याग्रह में। ये प्रश्न पूछेगा सरदार यानी वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि किसने दिया? तो बारदोली सत्याग्रह के महिलाओं ने, यानी बारदोली सत्याग्रह जो हुआ था, बारदोली सत्याग्रह, वहाँ के जो महिलाएं थी, उस जो वहाँ की महिलाएं थी, मतलब एक तरह के क्या था, कृषि आंदोलन था। जो कर बढ़ गया तो उसको मतलब क्या करने के लिए, कम करने के लिए आंदोलन हुआ था। तो वहाँ के जो भी महिलाएं थे, तो बारदोली सत्याग्रह में महिलाएं ने सरदार वल्लभ भाई पटेल को हम लोग पहले सरदार का उपाधि कब दिया गया? तो बारदोली सत्याग्रह में। ये कब हुआ था? 1928 में। देखिए हुआ था 1928 में। तो जब 1928 में हुआ तो सरदार वल्लभ भाई पटेल को पहले नाम था सिर्फ सर-, वल्लभ भाई पटेल, लेकिन सरदार की उपाधि दिया गया बारदोली सत्याग्रह में, वहां के महिलाएं ने दी थी। अगला, निम्नलिखित में से कौन सा कथन भारत के बैंकों के संदर्भ में सही नहीं है? भारतीय रिजर्व बैंक भारत का निजी बैंक है, ये नहीं, ये तो गलत दे रहा है। जो भारतीय रिजर्व बैंक है भारत का निजी बैंक नहीं है, तो गलत ही चुनना था, तो यही आंसर हो जाएगा आपका। निजी बैंक कहने का मतलब जिसमें हम लोग खाता खुलवा सकते हैं, तो ये निजी बैंक नहीं है, आरबीआई। तो भारतीय रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया एक ऐसा बैंक है, तो निजी बैंक नहीं है, तो ये गलत ही चुना था, ऑप्शन नंबर ए ही राइट हो जाएगा। बाकी जो तेरा ऑप्शन नंबर बी, पूरे भारत में एसबीआई की सर्वाधिक शाखाएं हैं, ये भी सही है। मोबाइल एटीएम सबसे पहले आईसीआईसीआई बैंक ने पेश किया। किसने पे, पेश किया था? मोबाइल एटीएम सबसे पहले आईसीआईसीआई बैंक ने पेश किया। इलाहाबाद बैंक भारत का सबसे पुराना सार्वजनिक क्षेत्र का बैंक है। और आरबीआई का स्थापना कब होता है? 1 अप्रैल 1935 को। और अधिनियम कब करा था? 1934। और राष्ट्रीयकरण कब होता है? 1 जनवरी 1949। अगला प्रश्न पर चलते हैं। नेक्स्ट है, डॉट स्थित institute of teaching and research and Ayurveda AYUSH क्षेत्र में इंस्टीट्यूशन ऑफ नेशनल इंपोर्ट दर्ज प्राप्त करने वाला पहला संस्थान कौन था? तो ये कौन सा था? जामनगर, ऑप्शन नंबर सी।
तो ये सब करेंट का प्रश्न है। निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? तो ये आपको बता दिया गया। नाभिकीय संयंत्र जितने भी महत्वपूर्ण है ये आपको सारा लिखा दिया गया और पीडीएफ भी इसका प्रोवाइड कर दिया गया। तो ये कुडनकुलम ये कहाँ स्थित है? तमिलनाडु, ये राइट है। कैगा कर्नाटक में स्थित है। तारापुर महाराष्ट्र में स्थित है। नरौरा, ये नरौरा जो है राजस्थान में स्थित नहीं है, तो ये कहाँ स्थित है? यूपी यानी उत्तर प्रदेश में स्थित है। तो सुमेलित नहीं आपको चुनना था, तो ऑप्शन नंबर डी। और राजस्थान में कौन सा स्थित है? रावत भाटा। अगला प्रश्न चलते हैं। भारत सरकार की किस योजना के तहत ग्रीन फील्ड उद्यम स्थापित करने हेतु कम से कम एक अनुसूचित जाति, अनुसूचित जाति या अनुसूचित जनजाति उधारकर्ता एवं कम से कम एक महिला उधारकर्ता के लिए प्रति बैंक शाखा 10 लाख से 1 करोड़ तक का ऋण उपलब्ध कराया जाता है? योजना का आपको नाम बताना जो स्कीम है, तो स्कीम का नाम क्या है? Stand up India. Stand up India scheme नाम इसका क्या है? तो स्टैंड अप इंडिया। ये भी करेंट का प्रश्न है। नेक्स्ट है, कोलकाता बंदरगाह किस नदी पर स्थित है? तो एक है हुगली और एक है हुबली। तो जो हुबली पड़ता है आपका हो जाएगा कर्नाटक में पड़ता है, और जो हुगली है ये आपका कहाँ पड़ता है? पश्चिम बंगाल। तो पश्चिम बंगाल में जो हुगली है उस पर स्थित है। कोलकाता बंदरगाह किस नदी पे है? तो हुगली में है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट हो जाएगा। और गोदावरी को हम लोग किस नाम से जानते हैं? दक्षिण की गंगा गोदावरी और दक्षिण भारत की गंगा कावेरी। अगला प्रश्न चलते हैं। अगला प्रश्न, ब्रिटिश सेना के किस भारतीय सिपाही ने अठारह सौ सत्तावन के भारतीय विद्रोह के फैलाने से तुरंत पहले की घटनाओं में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी? एक बार फिर से प्रश्नों को पढ़िए। प्रश्न बोल रहा है कि ब्रिटिश सेना के किस भारतीय सिपाही ने अठारह सौ सत्तावन के भारतीय विद्रोह के फैलने से तुरंत पहले की घटनाओं में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी? नाम क्या था? Mangal Pandey. Option number C, जिनका नाम क्या था? मंगल पांडे। और अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय उस समय के गवर्नर जनरल कौन थे? तो लॉर्ड कैनिंग। तो अगला प्रश्न पे चलते हैं। लोकमान्य तिलक, बाल गंगाधर तिलक को कहा जाता है। रेशम से प्राप्त किया जाता है। रेशम से क्या प्राप्त किया जाता है? तो बॉम्बिक्स मोरी। बॉम्बिक्स मोरी कहने का मतलब एक प्रकार का क्या है? तो घरेलू रेशम कीट है, यानी एक प्रकार का यह क्या है? तो रेशम कीट है। ये जो बॉम्बिक्स मोरी दे रहा ये वैज्ञानिक नाम दे दिया गया। यहाँ पे कौन सा नाम दिया गया? वैज्ञानिक नाम। तो बॉम्बिक्स मोरी एक प्रकार का क्या है? तो रेशम कीट है। तो ऑप्शन नंबर बी, रेशम से प्राप्त किया जाता है।
अगला प्रश्न चलते हैं, रेड डाटा बुक किससे संबंधित डेटा प्रदान करता है? तो जो भी विलुप्त प्राय या जंतु होते हैं उनका यह क्या करता है? तो डेटा प्रदान करता है। तो ऑप्शन नंबर बी, लुप्त प्राय पादप और जंतु का यह क्या करता है? तो डेटा निकालता है, यानी डेटा इकट्ठा करता है और उसको डेटा को प्रदान करता है, मतलब बताता है कि जो भी वर्तमान में जो भी पादप या जंतु विलुप्त हो गए हैं उनको यह प्राप्त करता है, यानी उनका यह डेटा संग्रह करता है और बताता है। तो रेड डाटा बुक किससे संबंधित है? तो लुप्त प्राय पादप या जंतु से। अगला कि निम्नलिखित में से किस संगठन का मुख्यालय सुमेलित नहीं है? नाटो ब्रुसेल्स, ब्रुसेल्स बोले तो बेल्जियम, तो नाटो ब्रुसेल्स ये संबंधित है यानी सही है। नाटो का फुल फॉर्म क्या था? North Atlantic Treaty Organisation. UNICEF New York ये भी सही है। विश्व बैंक वाशिंगटन डीसी ये भी सही है। ओपेक, लेकिन जो आप ओपेक देख रहे हैं ये ज्यूरिक, तो ये जो ओपेक का जो मुख्यालय कहाँ स्थित है? वियना में स्थित है। ये कहाँ स्थित है? वियना में, तो ये गलत हो जाएगा। और वियना पड़ता कहाँ है? तो ऑस्ट्रिया। एक है ऑस्ट्रेलिया जो ऑस्ट्रेलिया महादेश में पड़ता है, और एक है ऑस्ट्रिया जो कहाँ पड़ता है? यूरोप महादेश में। तो ये हो जाएगा ऑस्ट्रिया, यानी ओपेक का मुख्यालय कहाँ? वियना ऑस्ट्रिया में, ऑस्ट्रिया। तो इसको नोट कर लीजिएगा। तो ये क्या हो जाएगा आपका? रॉन्ग हो जाएगा, ऑप्शन नंबर फोर। अगला प्रश्न पे चलते हैं, और इसका फुल फॉर्म भी पूछ लेता तो organisation petroleum exporting company, organisation petroleum exporting company होता है ओपेक का फुल फॉर्म। भारतीय संसद का उच्च सदन कौन सा? देखिए एक होता लोकसभा, हम आपको बताते सरला, सरला, तो स से संसद याद रखिए कौन सा अनुच्छेद में? 79, और र से राज्यसभा किस अनुच्छेद में? 80, और लो से लोकसभा यानी ल से लोकसभा किस अनुच्छेद में? 81। तो सरला जब आप लिखिएगा राज्यसभा, राज्यसभा लोकसभा, जब ये राज्यसभा और लोकसभा लिखिएगा तो राज्यसभा तीन अक्षर से मिलकर बनता है और लोकसभा दो अक्षर से मिलकर बनता है, यानी उच्च सदन तो तीन बड़ा होगा या दो, तो बोलिएगा सर तीन बड़ा होगा, तो इसका कहने का मतलब जो तीन है यानी राज्यसभा उच्च सदन है और जो लोकसभा है निम्न सदन है, तो इसका आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी। पूछा उच्च सदन कौन सा है तो राज्यसभा, अगर यही पूछ ले तो निम्न सदन कौन सा है तो लोकसभा, और राज्यसभा किस अनुच्छेद में है? अस्सी, लोकसभा इक्यासी, संसद उनासी। अगला प्रश्न चलते हैं, अगला प्रश्न पे चलते हैं। तो जो भी प्रश्न आज हम लोग कलेक्ट किए थे सारा आपका समाप्त हुआ। अगर आप वीडियो को शुरू से नहीं देख रहे, यानी पार्ट वन से अगर नहीं देख रहे हैं और चैनल पर नए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को शुरू से जाकर देख ले तो आपको ज़्यादा समझ में आएगा। वीडियो से आपको क्या करना, पार्ट वन से जाकर देखना वीडियो को तो आपको ज़्यादा समझ में आएगा। और चैनल पर नए तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। चैनल को आपको सब्सक्राइब जब तक नहीं, जैसे मान लीजिए आपको लगता है कि आपको जो कंटेंट दिया जा रहा है वो आपके लिए फ़ायदा है, यानी फ़ायदेमंद है, या आपको उससे जो भी मतलब आपका प्रॉब्लम हो प्रॉब्लम दूर हो जा रहा है, या किसी प्रकार का जिसमें आपका कुछ भी इससे संबंधित जो प्रॉब्लम हो रहा है या कंटेंट से रिलेटेड प्रॉब्लम है जिसमें आपको निरित बताएगा तो निरित से रिलेटेड जो भी प्रश्न आएगा वो आपका सारा बनेगा। तो अगर आपको इससे लगता है कि फ़ायदा हो रहा है आपको, तो अगर फ़ायदा हो रहा है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों पर शेयर कर दें। अगर आप इसका पीडीएफ चाहते हैं तो टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन हो जाइएगा, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप वहां से बिल्कुल इसका पीडीएफ ले सकते हैं। तो हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक ले अपना ख्याल रखें। जय हिंद, जय भारत।